मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं। आपके पास है पचास हजार रुपए महीने की पहली तारीख को और आपने पूरे महीने में खर्चे तीस हजार। अब बताइए महीने के आखिर में कितने रह गए? क्या कहा आपने? पचास में से तीस गए, बीस हजार। आपने क्वेश्चन को ढंग से सुना नहीं। क्वेश्चन है महीने की पहली तारीख को है आपके पास पचास हजार और पूरे महीने खर्चे तीस हजार, तो तीस तारीख को महीने के आखिर में कितने बचे? बीस हजार। गलत जवाब है, आपके पास बचे नहीं बल्कि बैलेंस आपका नेगेटिव में है। दस हजार आपने देने हैं, बैंकों के देने हैं, लोगों के देने हैं, दोस्तों के देने हैं आपने। दोस्तों आज का टॉपिक है कि पैसे को कैसे मैनेज करें, मनी मैनेजमेंट, पैसा कैसे कमाना है, कैसे बचाना है, कैसे बेवकूफियां नहीं करनी। कुछ सीखा है अपने कोरोना वायरस से, इस पैंडेमिक से? पता लगा इन दो सालों में कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, दुबक गई थी सारी दुनिया अपने अपने बिलों के अंदर घुस करके। आज मैं आपको बताऊंगा सात ऐसे लेसन जो हमने सीखे इस पैंडेमिक से। इसी क्वेश्चन को ले लीजिए। आपने सोचा कि पैसा बचना चाहिए, लेकिन मैं कहता हूं कि आपके पास पैसा उधार चढ़ जाएगा। अजीब लग रहा है आपको? यही होता है ज्यादातर लोगों के साथ में। खर्चों का कोई हिसाब किताब नहीं, कहां कहां पर आपने कितना पैसा खर्चा है कुछ नहीं पता। साथ में होते हैं आपके पास तीन तीन बैंकों के क्रेडिट कार्ड। चलो नया टीवी लेके आते हैं, फ्रिज लेके आते हैं, अरे क्रेडिट कार्ड है ना, दो दो लाख की लिमिट है हर कार्ड की, कौन सा पैसा आज देना है, पेमेंट तो क्रेडिट कार्ड का बैंक देगा, हम बैंक को देंगे अगले महीने, है ना मजे की बात, चलो खरीदे चलते हैं, खरीदो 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 खरीदो। यही है वो गलती जो ज्यादातर लोग करते हैं। और दूसरा लालच ये बैंक देते हैं, जितना क्रेडिट कार्ड यूज करोगे उतने रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, उधार का उधार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। रिवॉर्ड पॉइंट की लालच में ऐसे फंसते हो, ऐसे फंसते हो कि हर बार खर्चे चादर से बाहर निकल जाते हैं। अगर मनी को सही ढंग से मैनेज करना चाहते हो तो खर्चों का पूरा हिसाब रखो और दूसरा इन क्रेडिट कार्ड को फोन करके कैंसिल कराओ, तोड़ करके फेंको। यह आपको फायदा देने के लिए नहीं, आपको नुकसान देने के लिए बने हैं। एक और क्वेश्चन पूछता हूं आपसे। एक बार चार दोस्त मिल करके पांचवें दोस्त के पास गए। इन चारों को पैसे की जरूरत थी, बीस बीस लाख रुपए, और पांचवा दोस्त था अमीर, अरबपति खरबपति। चारों पहुंचे अमीर दोस्त के पास और बोला, भाई पैसे चाहिए, तेरे पास तो बहुत पैसा है, दे दे भाई, बैंक तो हमें देता नहीं। अमीर दोस्त ने पहले से पूछा, भाई क्यों चाहिए तुम्हें पैसा? पहला बोला, भाई घर के अंदर गाड़ी नहीं है, वाइफ को बच्चों के कार बहुत पसंद आई है, भाई चिंता मत कर, घर के पेपर्स दे दूंगा, बस एक साल के अंदर चुका दूंगा। दूसरे ने पूछा, वो बोला, भाई stock market में जबरदस्त उछाल है, मुझे पैसा stock market में लगाना है, छह महीने में वापस। आहा। तीसरे ने बोला, मुझे नया बिजनेस स्टार्ट करना है यार, उसके लिए बीस लाख चाहिए। चौथे से पूछा, चौथा बोला, भैया मेरा तो चला चला बिजनेस है, एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहा हूं, उसके लिए चाहिए बीस लाख। अमीर दोस्त ने चारों को ब्याज पर इंटरेस्ट पर पैसा दे दिया, सबके घर के पेपर्स रखे और बीस बीस लाख रुपए दे दिए। अब क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, किस किस दोस्त ने पैसे चुका दिए होंगे? पहले ने पर्सनल कार खरीदने के लिए पैसा लिया था, दूसरे ने stock market में पैसा लगाने के लिए, तीसरे का स्टार्टअप था और चौथे को चला चला बिजनेस में लगाना था। क्या कहा आपने? चारों ने पैसे वापस किए? जी नहीं। सुन लीजिए आप लोग क्या क्या हाल हुआ इनका। पहले दोस्त जिसने पर्सनल खर्चों के लिए उधार लिया था, उसने और भी पैसा उधार लिया, लेता गया लेता गया और धीरे धीरे उधार पे उधार चढ़ते गए चढ़ते गए, उधार चुका ना पाया, सालों गुजर गए, ब्याज चढ़ता गया बढ़ता गया। पहले घर बिका, बाद में उसने जाके खुदकुशी कर ली। दोस्त नंबर दो, जिसने stock market के लिए उधार लिया था, उसने भी और उधार लिया, बाद में वो भी उधार चुका ना पाया, सब बिक गया और वो सड़कों पर आ गया। खुदकुशी तो नहीं की, मगर ज़िंदगी बिखर के रह गई। और वही दोस्त नंबर दो क्या? मैंने तो आज तक कभी नहीं सुना किसी ने ब्याज पर उधार लेकर के stock market से कमाया हो। आपके किसी दोस्त ने कमाया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्त नंबर दो का भी घर, जायदाद सब बिक गया। अब बचे दोस्त नंबर तीन और चार। दोस्त नंबर तीन का घर बिक गया, उसका स्टार्टअप नहीं चल पाया। लेकिन दोस्त नंबर चार न केवल घर बचा गया, बल्कि ढेर सारा पैसा और कमा भी गया। ये कैसे हुआ? चारों के चारों दोस्त थे, चारों ने 20-20 लाख रुपए लिए थे, चारों का एक जैसा भी दोस्त था, चारों में से तीन के घर जायदाद बिक गए, एक ने कमाई की और एक कमा गया। ये फ़र्क क्यों था चारों के अंदर? ये फ़र्क था कॉन्फिडेंस का, ओवर कॉन्फिडेंस का। उधार लेना एक डबल एज स्वॉर्ड की तरह होता है, इसको समझना ज़रूरी है आपके लिए। तभी लेना चाहिए उधार जब आपको पूरा श्योर हो कि आप कमाओगे ही कमाओगे। जब आप जानते हो कि 95 परसेंट स्टार्टअप फेल हो रहे हैं तो उधार लेते क्यों हो? अपने स्टार्टअप की इक्विटी दो, हिस्सा दो। हिस्सेदार प्रॉफिट का भी जिम्मेदार होता है, लॉस का भी जिम्मेदार होता है। फिर stock market में तो बता के चुका हूँ कि आज तक उधार लेके कोई कमा नहीं पाया, और फिर रही फ़सल खर्चे करके कोई कमा पाया हो, ऐसा चमत्कार तो मैंने नहीं देखा। तो क्या सीखा हमने? उधार तभी लेना है जब हद पार विश्वास हो अपने बिज़नेस पर, अपनी जॉब पर या अपनी कमाइयों पर। बहुत आसान है आज उधार लेना। मकान है, मकान गिरवी रखिए, गाड़ी गिरवी रखिए, बीवी के गहने गिरवी रखिए, आप दीजिए कोलेटरल, सारे बैंक्स लाइन लगा के खड़े हुए हैं उधार देने के लिए। आपको कॉल्स भी आती होंगी, एसएमएस आते होंगे, उधार ले लो, उधार ले लो, उधार ले लो। ना चुका पाए तो इंटरेस्ट इंटरेस्ट आपको मार जाएगा। कितनों ने तो उधार चुकाने के चक्कर में अपने घर बेचे, जमीनें बेची, उधार लेके आज तक कितने लोग बने हैं? शायद दस परसेंट भी नहीं, दस में से एक बनता है। ज्यादातर लोगों ने खोया है। इन बैंकों का क्या गया? आप उधार चुकाओगे तो इनको इंटरेस्ट मिलेगा, नहीं चुकाओगे तो आपका घर मिलेगा। चौबे जी बने थे, छब्बे बने, दुबे बन के रह गए। ना घर के रहोगे ना घाट के। उधार तभी लेना है जब आपको लगे कि मुनाफा हर हालत में दस गुना होगा, और अगर ना हो पाया तो मैं कम से कम चुका दूँगा, घर बिकने नहीं दूँगा। तभी लेना है उधार आपने। तीसरा है, don't think future income is guaranteed. इस भ्रम को निकाल दो दिमाग से कि जो आप कमाते हो वही कल भी कमाओगे। देखा आपने कोरोना वायरस के कारण एक चौथाई धंधे बंद हो गए, बहुत सारे धंधे वाले नौकरी करने लगे, और नौकरी <laughs> वो कौन सी सिक्योर रही? रोज सुनने को मिल रहा था कोरोना वायरस में, और आज भी सुनने को मिल रहा है। आज इस कंपनी ने 2000 बंदों को निकाला, आज उसने 4000 को निकाला, आज इसने 1000 इंप्लॉइज को निकाला। इस लिस्ट को देखिए, ये लिस्ट सिर्फ और सिर्फ इंडिया के बड़े बड़े स्टार्टअप्स की लिस्ट है। पिछले एक साल में पच्चीस हजार से ज्यादा एम्प्लॉइज को निकाला जा चुका है। ये कंपनियाँ कौन कौन सी हैं? इसमें ओयो है, ओला है, ब्लिंकिट है, क्रिप्टो करेंसीज का वजीरेक्स है, कॉइन डीसीएक्स है, हमारे एजुटेक एजुटेक से वाइट हेड है, टॉपर है, बैजूस है, ढेरों और नई कंपनियाँ हैं, पुरानी कंपनियाँ हैं। सब कंपनियों में जैसे होड़ लगी है नौकरी से निकालने की। जिस जॉब को आप अपना समझकर फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हो ना, कुछ नहीं पता उसका।
फिर ऊपर से चैट जीपीटी का जमाना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना है। पुराने फैशन की नौकरियां धीरे धीरे जा रही हैं, बल्कि बहुत बहुत तेजी से जा रही हैं। अपने आप को बता दो कि फ्यूचर इनकम गारंटी नहीं है, मुझे कुछ और भी सोचना है। हो सकता है नई स्किल सीखना उसका उपाय हो, साइड इनकम बनाना एक सॉल्यूशन हो सकता है, पैसिव इनकम को कमाना एक सॉल्यूशन हो सकता है। जैसे कोई प्रॉपर्टी खाली पड़ी है, किराए पर चढ़ा दो उसको, या हो सकता है कुछ लोगों के लिए बॉस के जूते चाटना आसान काम हो। आखिर क्यों चाहिए एक साइड इनकम? क्योंकि फ्यूचर इनकम गारंटी नहीं है। चौथा, इस पेंडेमिक ने सिखाया है कि फाइनेंशियल प्रोटेक्शन का होना जरूरी है आपके लिए, आपके परिवार के लिए। इंश्योरेंस करवाओ, अभी करवाओ, ऐसी इंश्योरेंस करवाओ जिससे खुदा न खास्ता आपको कुछ हो जाए तो आपकी वाइफ, बच्चों को एक सुरक्षा कवर मिले, उनको एक लमसम पैसा मिल जाए, या उससे बढ़िया हो सकता है कि उनको हर महीने एक फिक्स इनकम मिलती रहे, मिलती रहे, मिलती रहे। और अगर आप सही रहे, बचे रहे, तो आपको भी रिटायर होने पर एक फिक्स इनकम मिलती रहे, मिलती रहे। तो ऐसी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन जरूरी है, ये प्लानिंग जरूरी है और सही टाइम है अभी, आज से परिवार को सिक्योर करो, अपनी पेंशन को, अपने बुढ़ापे को सिक्योर करो। पांचवा Money मैनेजमेंट है। stock market में इन्वेस्ट कर रखा है तो मार्केट करेक्शन को समझो और उसके साथ में जीना सीखो। मार्केट अगर ऊपर जाती है तो नीचे भी आती आती है, नीचे जाना जिंदगी का असूल है। घबराना कैसा, थोड़ा बहुत गिरती है कोई बात नहीं, ज्यादा गिरती है ध्यान दो, बेरिश हो जाती है तो बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। ध्यान देना है, निगाह रखनी है, घबराना नहीं है। छठा, कंफ्यूज हो, सेविंग्स करूं या उन मैसेजेस पर ध्यान दूं जिनमें लिखा होता है you only live once, जी लो अपनी जिंदगी, there is no tomorrow, live in today, seize the day, hold the day. <laughs> Confuse हो, पैसा खर्चूं या पैसा सेव करूं, खर्चूं या सेव करूं। जानवरों में हम में सिर्फ यही फर्क है, जानवर कुछ भी कल के लिए सेव नहीं कर सकते, ह्यूमंस कर सकते हैं। हजारों लाखों साल पहले इंसान जब जंगलों में रहता था, उसके सामने एक ही प्रॉब्लम थी, खाना खाना खाना। खाने के बाहर उसने कभी सोचा ही नहीं। सुबह खाना चाहिए था, दोपहर को फिर भूख लग जाती, फिर खाना चाहिए होता था, दोपहर को खाना मिल जाता तो रात को फिर भूख लग जाती। तो इंसान ने कभी सोचा ही नहीं कि वो रॉकेट बनाना है, उसने शिप बनाने हैं, यूट्यूब, FECEBOOK, INSTAGRAM बनाना है, इंटरनेट बनाना है। इंसान की सुबह से शाम तक एक ही प्रायोरिटी थी, खाना खाना खाना, जानवरों की तरह खाना खाना खाना। इंसान ने कुछ डेवलप नहीं किया था तब तक, और अचानक एक बहुत बड़ी उपलब्धि हुई दस हजार साल पहले चाइना में। और जो हुआ चाइना में दस हजार साल पहले, उसको पूरे विश्व में फैलने में कुछ एक साल लगे और धीरे धीरे इंसान जंगलों से बाहर निकल आया। अगर दस हजार साल पहले ये डेवलपमेंट ना हुई होती तो आज भी हम लोग जंगलों में रहते और जानवरों का शिकार कर रहे होते और कुछ ना करते, कुछ डेवलप ना करते, यहां तक कभी ना पहुंचते। क्या हुआ था दस हजार साल पहले नॉर्थ चाइना में? दस हजार साल पहले कृषि का आविष्कार हुआ चाइना में। एग्रीकल्चर के शुरू होते ही इंसान ने खाने के सामान को सेव करना शुरू किया। जब खाने को सेव करना शुरू किया तो इंसान को खाने के पीछे सारा दिन भागने की प्रॉब्लम खत्म हो गई। अब उसने सोचना शुरू किया। उस सोच का नतीजा है कि आज हम लोग यूट्यूब के जरिए एक दूसरे को देख पा रहे हैं। तो प्रॉब्लम क्या थी हमारी? सेव करूं या स्पेंड करूं, सेव करूं या स्पेंड करूं। जब तक आप सेव नहीं करोगे तब तक माइंड में टेंशन रहेगी कल की।
और वो जी नहीं पाएगा। इसलिए आज को अगर एंजॉय करना है तो सेव करिए, कल को सिक्योर करोगे तभी आज को एंजॉय कर पाओगे। कल ही सिक्योर नहीं होगा तो क्या खाक आज में रहोगे? तो लाइफ को एंजॉय करना है तो सेव करो, कुछ ना कुछ जरूर सेव करना है आपने। सातवां मनी मैनेजमेंट टिप है, क्या आप stock market में थोड़ा बहुत पैसा बनाना चाहते हो? चाहते हो थोड़ा बहुत पैसा बनाना? जो कहता हूं बिल्कुल वैसे करना। सालों में नहीं, महीनों में नहीं, दिनों में भी नहीं, घंटों में कमाओगे। कोई चैलेंज नहीं कर सकता मेरी इस टिप को जो देने जा रहा हूं, बल्कि चैलेंज मैं करता हूं, मुझे गलत साबित करके दिखाना आप लोग। टिप है ये कि अगर आप चाहते हो छोटा मोटा पैसा कमाना stock market में, तो ढेर सारा पैसा लगाओ, छोटा मोटा पैसा कमा लोगे। मजाक लग रहा है? सही कह रहा हूं। ये जो ऊंची ऊंची छलांग मारते हो ना कि बस मैं यहां पर आया stock market में और यहां मैंने पैसा कमाया, आपके पैसा कमाने के चांसेस stock market में सिर्फ पांच से दस परसेंट या शायद उससे भी कम है। नेक्स्ट टिप है, stock market से दूर रहो। राकेश झुनझुनवाला ने कई इंटरव्यूज में कहा था जब वो जिंदा थे, मैंने stock market से पैसा कमाया, लेकिन जब लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या वो भी इन्वेस्ट करें स्टॉक्स में, तो राकेश कहते थे मैं उनको मना करता था। तो वो मुझसे पूछते आखिर क्यों, आपने भी तो लगा रखा है stock market में। तो झुनझुनवाला कहते, उनका जवाब बड़ा सही होता था। राकेश कहते थे कि मेरे पिता सिगरेट पीते थे, लेकिन लोगों को सिगरेट पीने के लिए मना करते थे। मतलब ये कि अगर एक गलत आदत है तो दूर रहो इस गलत आदत से। stock market गलत आदत है, दूर रहो इससे। अगर आप मेरा पोर्टफोलियो देखेंगे तो आपको बहुत कुछ मिल जाएगा, मगर मैं दशकों से हूं, कितनी बार गिरा हूं, उठा हूं, राजा से रंग बना हूं, कई कई बार बना हूं, गिरा हूं, उठा हूं, गिरा हूं। उस एक्सपीरियंस के ब्याह पे बता रहा हूं, दूर रहो यार स्टॉक से। म्यूचुअल फंड में लगा दो, एफडी में लगा दो, चाहे तीन परसेंट के लिए सेविंग में लगा दो, स्टॉक्स में नहीं। क्यों? क्योंकि बाकी सब जगहों पर पैसा तो सेफ है, कैपिटल तो सेफ है, और साथ में कुछ ना कुछ मिल ही रहा है। stock market में तो जो आपके पास है वो भी जाएगा। मेरे एक स्टूडेंट ने एक बार मुझे मजाक में कहा था, अनुराग आपका पैसा stock market में कभी उड़ ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता आपका पैसा खत्म हो जाए, बस आपका पैसा किसी और के पास चला जाता है, खत्म नहीं होता। <laughs> सही बात बोला वो, आपका पैसा खत्म नहीं होता, बस किसी और के पास चला जाता है। तो अगर आप दानी हो, महाराजा कंस हो, दान पुण्य करना चाहते हो तो जरूर इन्वेस्ट करो stock market में। आप जैसे लोगों के कान से ही तो कुछ लोगों को मुनाफा होता है। और वैसे भी stock market कितनी अजीब मार्केट है, एक शेयर बेचता है और एक शेयर खरीदता है, और दोनों समझते हैं कि मैं ही ठीक हूं, दूसरा बेवकूफ है। लास्ट में दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो नीचे कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी बताइए, और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय बाय, शबक बी सिंह ऑफ वीडियो, गुड नाइट।